Hi guys, how are you all? Friends, India के famous tourist points, tourist spots, tourist places आपको कहीं ना कहीं देखने के लिए मिल सकते हैं। उनके बारे में इंफॉर्मेशन आप बहुत सारे ऐसे यूट्यूब चैनल्स हैं, बहुत सारे ऐसी वेबसाइट्स हैं जहां से आप उनके बारे में इंफॉर्मेशन गैदर कर सकते हो। इस चैनल पे Travellers choice पे मैं खास करके ऐसे स्पॉट्स को ढूंढ के लाता हूं जो अनसीन है, अनएक्सप्लोर्ड है, उनके बारे में इंफॉर्मेशन आप तक पहुंचाने की कोशिश करता हूं। और इसी कड़ी में आज मैंने एक काफी खूबसूरत टूरिस्ट पॉइंट, टूरिस्ट स्पॉट ढूंढा है जो कि है Kakkayam. जी हाँ दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि if you are not subscribe my channel yet तो प्लीज do it subscribe. कोई चार्जेस नहीं लगते हैं। अच्छे अच्छे आपको यहाँ पे ब्लॉग्स देखने के लिए, ट्रैवलिंग से रिलेटेड ब्लॉग और इंफॉर्मेशन यहाँ पे देखने के लिए मिल सकती है। चलिए Kakkayam घूमते हैं। सबसे पहले मैं बताना चाहूंगा ये खास क्यों है जगह। अगर आपको नेचुरल ब्यूटी पसंद है, आपको एडवेंचरस एक्टिविटी पसंद है, आपको वाइल्ड लाइफ से प्यार है, तो आप इस जगह को घूमने के हिसाब से प्रेफर कर सकते हैं। अब इसके बारे में फुल डिटेल में बताता हूं यहाँ पे पहुंचे कैसे। सबसे पहले अगर आप बाई एयर जा रहे हैं तो आपको कैलिकट पहुंचना होगा। वहां से Kakkayam अराउंड 90 किलोमीटर्स के डिस्टेंस पे है। और अगर आप बाई ट्रेन जा रहे हैं तो आपको Kozhikode पहुंचना होगा और वहां से Kakkayam अराउंड 60 किलोमीटर के डिस्टेंस पे है। अब वहां से आप प्राइवेट व्हीकल या व्हीकल हायर कर सकते हैं या पब्लिक ट्रांसपोर्ट ले सकते हैं। पब्लिक ट्रांसपोर्ट आपको Kakkayam लोकल मार्केट तक पहुंचाएगी। Kakkayam एक मार्केट प्लेस है, वहां तक आप पहुंचे पब्लिक ट्रांसपोर्ट उसके बाद नहीं जाती। उसके बाद आपको रिक्शा या जीप हायर करना होता है। वहां से 15 किलोमीटर के डिस्टेंस पे Kakkayam Dam है जो कि काफी खूबसूरत है। उसके चारों तरफ लेक है और वही मेन पॉइंट है घूमने का। लेक में आप बोटिंग कर सकते हैं। डैम का खूबसूरत आनंद, वहां पे खूबसूरत नज़ारा आता है। बारिश के दिनों में फॉग टाइप का दिखता है, लेकिन बारिश के दिनों में वहां पे जाना अवॉइड ही करें। लोग जाते हैं लेकिन अगर आप अवॉइड कर सकते हैं तो अवॉइड करिए। और उसके अलावा आपको डैम से आगे फॉरेस्ट मिलेगा, वहां पे आप घूम सकते हैं। उसके लिए डैम के पास ही ऑफिस है, फॉरेस्ट ऑफिस, फॉरेस्ट ऑफिसर्स वहां पे बैठते हैं। वहां से आपको परमिशन लेना होगा। कुछ चार्जेस हैं टिकट के, नॉमिनल टाइप के होंगे, 20 रुपये टाइप के हैं। तो वहां से आपको टिकट लेके फॉरेस्ट घूम सकते हैं। वहां पे आपको एलिफेंट्स वगैरह देखने के लिए मिल सकती है, बाइसन देखने को मिल सकता है। उसके अलावा आपको काफी एडवेंचरस फीलिंग आएगी। जंगल के बीच से जब गुजरेंगे, waterfalls देखने के लिए मिलेंगे, झरना, नदी हल्की हल्की बहती हुई देखने के लिए आपको मिल सकता है, लेक तो मिलेगा ही मिलेगा, मतलब नेचुरल ब्यूटी से भरपूर है ये। तो वहां पे आप ट्रैकिंग भी कर सकते हैं, Rock climbing का भी ऑप्शन है, हैंगिंग ब्रिज देखने को मिलेगा। कुल मिलाकर के Kakkayam नेचुरल ब्यूटी और वाइल्ड लाइफ से भरपूर टूरिस्ट स्पॉट है। आप यहाँ पे अगर आप Kozhikode जा रहे हैं घूमने, आप कालीकट के पास हैं, तो Kakkayam जाना ना भूलें। ऐसे ही और अनएक्सप्लोर्ड और काफी अनसीन साइट्स के लिए मेरे चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कर लें। Thank you for watching this video.